नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
गृह मंत्री की बैठक में झारखंड से नक्सलवाद के सफाये को लेकर बोले सीएम हेमंत। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने नई दिल्ली स्थित विज्ञान भवन में वामपंथी उग्रवाद पर गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में आयोजित उच्च स्तरीय बैठक में कहा कि वर्ष 2016 में एक सौ पंचानवे उग्रवादी घटनाएं हुई थी। यह संख्या वर्ष 2020 में घटकर 125 रह गई। वहीं वर्ष 2016 में उग्रवादियों द्वारा इकसठ आम नागरिकों की हत्या की गई थी, जबकि 2020 में यह 28 रही। इस अवधि में कुल 715 उग्रवादी गिरफ्तार हुए और इस दौरान पुलिस मुठभेड़ में 18 उग्रवादियों को मार गिराया गया था। नक्सल विरोधी अभियान में हमारी सरकार एवं केंद्र सरकार के बीच बेहतर समन्वय हमेशा बना रहेगा। हम सब मिलकर इस युद्ध को अवश्य जीतेंगे। चक्रवात गुलाब का असर। बंगाल की खाड़ी में बने गुलाब चक्रवात का असर झारखंड में रविवार को शाम से दिखने लगा। शाम पाँच बजे के बाद आसमान में घने बादल छा गए। चक्रवात के प्रभाव से राज्य के ऊपर सभी जगह तेजी से बादल समूह बनने लगे। बता दें, राजधानी रांची समेत कई स्थानों पर मेघ गर्जन के साथ बूंदाबांदी भी हुई। झारखंड में उनतीस और तीस सितंबर को कई जगह भारी बारिश के आसार हैं। ऐसा बंगाल की खाड़ी में बने एक अन्य साइक्लोनिक सर्कुलेशन के निम्न दबाव के क्षेत्र में बदलने की वजह से होगा। झारखंड के 2500 सहायक पुलिस का आंदोलन शुरू। झारखंड के नक्सल प्रभाव वाले जिलों में तैनात 2500 सहायक पुलिसकर्मी भी आंदोलन की रूपरेखा तैयार कर चुके हैं। सहायक पुलिसकर्मियों के आंदोलन को देखते हुए राज्य पुलिस मुख्यालय ने जिले के एसपी को निर्देश दिया है कि सहायक पुलिसकर्मियों को रांची आने से रोके। संभव हो तो जिले में ही वार्ता कर सहायक पुलिसकर्मियों को जिले में रोकने का निर्देश दिया गया है। गौरतलब है कि मांग नहीं माने जाने से नाराज सहायक पुलिसकर्मियों ने 27 सितंबर से राजभवन और सीएम आवास के बाहर अनिश्चितकालीन धरना देने का ऐलान किया है। बता दें, सहायक पुलिसकर्मियों की मांग अस्थायी करने की है। साल 2017 में नक्सल प्रभावित जिलों के युवाओं को संविदा में सहायक पुलिस के तौर पर तीन साल के लिए बहाल किया गया था। शिक्षकों के लिए सरकार ने लिया बड़ा फैसला। राज्य के माध्यमिक स्कूल में कार्यरत स्नातक प्रशिक्षक शिक्षकों को प्रवर वेतनमान में प्रोन्नति देने के लिए उन्हें स्नातकोत्तर उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। माध्यमिक शिक्षा निदेशक हर्ष मंगला ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को इससे अवगत कराते हुए प्रोन्नति में इसे लागू करने को कहा है। दरअसल कुछ जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी ने निदेशालय से शिक्षकों को प्रवर वेतनमान में प्रोन्नति की कार्रवाई के क्रम में इस पर मार्गदर्शन की मांग की थी कि स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों को प्रवर वेतनमान में प्रोन्नति हेतु स्नातकोत्तर की योग्यता अनिवार्य है अथवा नहीं।
बायोमेट्रिक अटेंडेंस पर माहौल गर्म। झारखंड प्रगतिशील शिक्षक संघ की रविवार को रांची में हुई राज्य कार्यकारिणी समिति की बैठक में शिक्षकों के लिए बायोमेट्रिक उपस्थिति अनिवार्य किए जाने का मामला उठा है। बता दें, शिक्षकों ने कहा कि जब कोरोना के कारण बायोमेट्रिक उपस्थिति अन्य विभागों व कार्यालयों में लागू नहीं है तो शिक्षकों को इसके लिए मजबूर क्यों किया जा रहा है। बता दें, बैठक में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग से यह मांग करने का निर्णय लिया गया है कि कार्मिक विभाग के नियमानुसार यदि बायोमेट्रिक उपस्थिति लागू हो रही है तो यह सभी विभागों और कर्मियों के लिए लागू हो, न कि केवल शिक्षकों के लिए। टीएसी की बैठक आज। झारखंड ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल की बैठक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में सोमवार को होगी। बैठक में कई प्रस्तावों पर मंजूरी दिए जाने की संभावना है। इसमें जाति प्रमाण पत्र बनाने में आदिवासियों को हो रही दिक्कत को देखते हुए जीवन में एक बार ही जाति प्रमाण पत्र बनाने की मंजूरी मिल सकती है। वहीं आदिवासियों को सरकारी बैंकों से ऋण देने में भी दिक्कत होती है। किसान क्रेडिट कार्ड, बैंकों से ऋण लेने में दिक्कत समेत अन्य दिक्कतों होने पर सरकार को यह व्यवस्था करनी चाहिए कि बैंक ऋण देने से मना न करे। आदिवासियों के जमीन के अवैध हस्तांतरण पर रोक लगानी चाहिए। वहीं पश्चिम बंगाल से सटे सीमावर्ती जिलों पाकुड़, साहिबगंज में गैर आदिवासियों द्वारा आदिवासियों की जमीन पर अवैध कब्जे से रोक लगनी चाहिए। राजभवन के समक्ष आज धरना प्रदर्शन करेंगे संविदा कर्मी। राज्य भर के सहायक पुलिसकर्मियों ने अपनी मांगों के समर्थन में सोमवार को राजभवन और सीएम आवास के समक्ष धरना प्रदर्शन करने की घोषणा की है। सभी पुलिसकर्मी सोमवार की सुबह मोराबादी मैदान में जुटेंगे। वहां से जुलूस लेकर राजभवन व सीएम आवास जाएंगे। बता दें, तत्कालीन रघुवर दास के समय राज्य के बारह नक्सल प्रभावित जिलों में पच्चीस सौ युवक युवतियों को तीन साल के संविदा पर गृह जिला में सेवा देने के लिए रखा गया था, जो साल 2020 में संविदा अवधि खत्म होने पर नौकरी से निकाल जाने की प्रक्रिया के खिलाफ आंदोलन हुआ था। वॉलीबॉल खिलाड़ियों का प्रशिक्षण शुरू। जिला वॉलीबॉल संघ द्वारा प्रशिक्षण के लिए चयनित 10 बालिका सहित 30 वॉलीबॉल खिलाड़ियों का पाँच दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम का रविवार को शुभारंभ हुआ। एसडीए विद्यालय खूंटी में आयोजित प्रशिक्षण शिविर का उद्घाटन स्कूल के प्राचार्य पतरस मुर्मू, जिला वॉलीबॉल संघ के अध्यक्ष दिलीप मिश्रा तथा स्कूल के हेडमास्टर मयूम नाग ने संयुक्त रूप से किया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित वॉलीबॉल के अंतर्राष्ट्रीय कोच संजय गुप्ता ने प्रशिक्षण के लिए चयनित खिलाड़ियों से मन लगाकर प्रशिक्षण प्राप्त करने और खेल को और निखार की अपील की।
आज भारत बंद के मद्देनजर पूरे जिले में निषेधाज्ञा लागू। संयुक्त किसान संगठनों द्वारा भारत बंद का ऐलान किया गया है। बता दें, भारत बंद का विभिन्न दलों संगठनों द्वारा भी समर्थन किया गया है। बंद के दौरान समर्थकों द्वारा यातायात व्यवस्था बाधित करने के साथ साथ सरकारी, गैर सरकारी कार्यालयों, दुकानों, प्रतिष्ठानों, विद्यालयों, महाविद्यालयों, पेट्रोल पंप, रेल लाइन, वाहनों आदि को क्षति पहुंचाने और इससे लोग परिशांति भंग होने एवं विधि व्यवस्था की समस्या उत्पन्न होने की आशंका है। झारखंड में पाँच नए केस मिले हैं, जो रांची से तीन, जामताड़ा से एक, साहिबगंज से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या अस्सी है। भारत में छब्बीस हज़ार नौ सौ छियानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ अस्सी है। झारखंड में 2021 में नक्सलियों ने 216 वारदातों को दिया अंजाम। झारखंड में नक्सलियों के खिलाफ लगातार अभियान चलाया जा रहा है। इसके बावजूद वर्ष 2021 में नक्सलियों ने 216 वारदातों को अंजाम दिया है। पुलिस के आंकड़े बताते हैं कि नक्सलियों ने जनवरी में 40, फरवरी में सैंतीस, मार्च में उनतीस, अप्रैल में 28, मई में 24, जून में 25 और जुलाई में 33 सहित कुल 216 वारदातों को अंजाम दिया है। आंकड़ों पर गौर करें तो झारखंड में वर्ष 2019 और 20 की तुलना में झारखंड में 2021 में ज़्यादा मामले दर्ज हुए हैं। सीएम हेमंत की अगुवाई में अमित शाह से मिला सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल। झारखंड सीएम हेमंत सोरेन की अगुवाई में गृह मंत्री अमित शाह से सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल रविवार की शाम मुलाकात में झारखंड के सर्वदलीय शिष्टमंडल ने जातीय जनगणना में सरना धर्म कोड को लागू करने समेत अन्य मुद्दों पर गृह मंत्री श्री शाह को अवगत कराया। इस दौरान गृह मंत्री को सौंपे मांग पत्र के माध्यम से जाति आधारित जनगणना कराए जाने की सिफारिश की गई। बता दें, गृह मंत्री से भेंट करने के बाद सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि जाति आधारित जनगणना समय की है, इस मांग को पूरा करना केंद्र की जिम्मेदारी है। उन्होंने कहा कि हमने अपनी बात गृह मंत्री अमित शाह को अवगत करा दिया है। जाति आधारित जनगणना से sarna code को लागू करने की मांग की गई है। लगातार बारिश से रांची के हटिया डैम ओवरफ्लो। झारखंड की राजधानी रांची में पिछले दिन लगातार बारिश से हटिया डैम में पानी लबालब भर गया है। बता दें, अधिक पानी भरने के कारण डैम से पानी लगातार ओवरफ्लो हो रहा है। अब भी गेट नंबर थ्री के ऊपर से पानी का बहाव हो रहा है। इसके कारण पेयजल, स्वच्छता एवं जल संसाधन विभाग के अधिकारी अलर्ट मोड में हैं। बता दें, विभाग ने डैम का पानी सही उपयोग करने पर जोर दिया है ताकि अगले तीन साल तक पानी की राशनिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। रांची में सभी घर को free tap water connection. Jharkhand के हर शहरी नागरिक के घर तक नल के माध्यम से पानी पहुंचे, इसे लेकर झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार गंभीर है।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का नगर विकास एवं आवास विभाग को स्पष्ट निर्देश है कि हर व्यक्ति को स्वच्छ पानी पीने का अधिकार है, इसलिए पानी का कनेक्शन हर घर को मिलना चाहिए और वो भी निःशुल्क। हर घर तक शुद्ध पेयजल पहुंचे और प्रत्येक घर को निःशुल्क कनेक्शन मिले। इसके साथ ही शहरी जलापूर्ति व्यवस्था में सुधार को लेकर राज्य सरकार Jharkhand urban water supply improvement project चल रही है। बता दें, रांची के सभी घरों को निःशुल्क टैप वाटर कनेक्शन दिया जाएगा। बीपीएल परिवारों के लिए निःशुल्क जलापूर्ति की व्यवस्था राज्य सरकार की ओर से की गई है। सिमडेगा के हॉकी खिलाड़ी अब कंप्यूटर भी सीखेंगे। झारखंड के सिमडेगा में सहभागी कंप्यूटर एजुकेशन द्वारा हर रविवार को 50 हॉकी खिलाड़ियों को निःशुल्क कंप्यूटर की शिक्षा उपलब्ध करा रहा है। वहीं अमेरिका से भारतीय मूल की डॉक्टर अनीसा भी सप्ताह में एक दिन खिलाड़ियों को ऑनलाइन अंग्रेजी सिखा रही हैं। बता दें, सिमडेगा जिला के हॉकी खिलाड़ी भले ही देश विदेश में अपना परचम लहरा रहे हैं, लेकिन शैक्षणिक एवं बातचीत करने में अन्य प्रदेशों के खिलाड़ियों से काफ़ी पीछे हैं। लातेहार के चाउमीन विक्रेता ड्रीम ग्यारह में जीते संतावन लाख रुपए। लातेहार शहर के थाना चौक में चाउमीन बेचने वाले गोपाल प्रसाद ने ऑनलाइन ड्रीम ग्यारह बैटिंग ऐप के जरिए संतावन लाख रुपए जीते हैं। बता दें, ड्रीम ग्यारह में आईपीएल के संभावित टीमों के खिलाड़ियों का चयन करना होता है। इसी के आधार पर पॉइंट दिए जाते हैं और पुरस्कार मिलते हैं। गोपाल ने बताया कि जिस टीम बनाने के लिए उसे पुरस्कार मिला है, उसमें पचपन लाख लोग दावेदार थे। आदिवासी हितों पर आज बड़ा फैसला लेंगे सीएम हेमंत। झारखंड में कांग्रेस, राजद व अन्य दलों की ओर से ओबीसी आरक्षण बढ़ाने की राजनीतिक सरगर्मियों के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज आदिवासी हितों पर बड़ा फैसला लेने जा रहे हैं। वे जनजातीय परामर्श समिति की अहम बैठक के बाद इसका ऐलान करेंगे। नई नियमावली के तहत गठित जनजातीय परामर्श समिति की दूसरी बैठक सोमवार को प्रोजेक्ट भवन में हो रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में अपराह्न तीन बजे से शुरू होने वाली इस बैठक में राज्य में विस्थापन आयोग के गठन से लेकर जनजातीय विश्वविद्यालय के स्थापन को लेकर चर्चा हो सकती है। राजद का कार्यकर्ता सम्मेलन पलामू में तेईस व चौबीस अक्टूबर को। राजद का कार्यकर्ता सम्मेलन पलामू के छतरपुर में तेईस व चौबीस अक्टूबर का होगा, जिसमें तेजस्वी यादव भी शिरकत करेंगे। कार्यकर्ता सम्मेलन की तैयारी को लेकर रविवार को राजद की बैठक प्रदेश अध्यक्ष सिंह की अध्यक्षता में हुई। बैठक में सम्मेलन की तैयारी के अलावा जिला, प्रखंड और बूथ स्तर पर संगठन को मजबूत बनाने का टास्क जिला अध्यक्षों को सौंपा गया। आरपीएफ को भी सब्सिडाइज रेट पर मिलेगा सामान। आरपीएफ अपना सैंतीसवां स्थापना दिवस मना रहा है। इसे लेकर आरपीएफ के 725 परिवारों को सुविधा देने के लिए रविवार को कैंटीन सेवा शुरू की गई है। इसका उद्घाटन रविवार को डीआरएम प्रदीप गुप्ता ने किया। सब्सिडाइज दरों पर खाद्य एवं दैनिक उपयोग की सामग्री मॉडल के विभिन्न स्टेशनों पर तैनात रेलवे सुरक्षा बल के जवानों को भी मिल सकेगी। आरपीएफ के लिए रांची रेल मंडल में पहली बार सब्सिडाइज दरों पर सामग्री उपलब्ध कराने वाली आरपीएफ कैंटीन खुली है। नगर निगम रांची बोर्ड की बैठक आज। रांची नगर निगम बोर्ड की बैठक सोमवार सुबह ग्यारह बजे से निगम सभा कक्ष में होगी। लगभग छह महीने बाद हो रही इस बैठक में 24 एजेंडों पर चर्चा होगी। इसमें सबसे मुख्य मुद्दा दुर्गा पूजा पर शहर की साफ सफाई व्यवस्था को लेकर है। अभी शहर के कई वार्डों में डोर टू डोर कूड़े का उठाव ठीक ढंग से नहीं हो रहा। इस कारण लोग सड़क पर ही कूड़ा फेंक रहे हैं। धन्यवाद।